अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 10th। आज हम स्टडी करेंगे topic number 12.10 and which is image location by lens equation. तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Chapter number 12 geometrical optics, topic number 12.10 image location by lens equation. इससे प्रीवियस lecture में हमने लेंस के बारे में स्टडी किया था कि लेंस किस चीज से मिलकर बना होता है, लेंस की कितनी टाइप्स होती हैं। So there are two types of lens and that is convex lens and concave lens. तो आज हम सबसे पहले उन लेंस को यूज करते हुए हम एक इमेज डेवलप करते हैं and by using ray diagram. So ये एक कन्वेक्स लेंस है जिसमें सेंटर से प्रिंसिपल एक्सिस पास कर रहा है, और जैसा कि हमने प्रीवियस lecture में पढ़ा था कि इसके सेंटर में एक ऑप्टिकल सेंटर होता है जिसको हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं, और इस प्रिंसिपल एक्सिस पर एक पॉइंट होता है जिसे कहते हैं प्रिंसिपल फोकस, ठीक है, जिसको फोकल पॉइंट भी कहते हैं और उसको हम एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। अब let's suppose कि यहां पर एक ऑब्जेक्ट जो है वो स्टैंड कर रहा है, ठीक है, और अब इमेज डेवलप करना है तो यहां से जो है वो फर्स्ट रे पास होती है और वो स्ट्राइक करती है जाके लेंस के साथ, ठीक है, और फर्स्ट रे जो है वो हमेशा पैरेलल होती है इस प्रिंसिपल एक्सिस के। क्लियर? अब ये रे जैसे ही स्ट्राइक करेगी, स्ट्राइक करने के बाद ये थोड़ी सी बेंड कर जाएगी लाइक this, और अब जब ये रे इस लेंस से एमिट होगी तो ये फर्दर बेंड कर जाएगी और ये पास कर जाएगी इस तरह से, और यहां पर भी जिस पॉइंट से पास करती है उस पॉइंट को हम कहते हैं प्रिंसिपल फोकस। क्लियर? एक सेकेंडरी ड्रॉ करते हैं जो पास करती है हमारी ऑप्टिकल सेंटर से। ओके, तो क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रही है that's why ये बिल्कुल स्ट्रेट पास कर जाती है, और ये जहां पर ये आकर मीट करती है यहां पर हमारा इमेज जो है वो डेवलप हो जाता है। क्लियर? सो यहां से हमें ये तो पता चल गया कि इमेज हमारा जो डेवलप हो रहा है वो इमेज की नेचर क्या है, उस इमेज की नेचर क्या है, वो इमेज आपका रियल है, इमेजिनरी है, ठीक है, वो इमेज आपका वर्चुअल है, इरेक्ट है, इन्वर्टेड है, ठीक है, या उसका साइज क्या है। तो ये इजीली हम इस रे डायग्राम के थ्रू हम अपने इन सब क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं कि आपका इमेज जो है वो बेसिकली किस नेचर का है।
ठीक है, अब बात यह है कि हमने अगर नेचर डिस्कस करनी हो कि इमेज जो है वो किस तरह का है, तो हम हमेशा रे डायग्राम ड्रॉ करेंगे, देन ही हमें फाइंड आउट होगा कि इमेज की नेचर ये है। ठीक है, सो एक सिंपल सा मेथड बनाया गया, दैट इज Lens Equation. ठीक है, और वो Lens Equation क्या है उसको हम स्टडी करते हैं। The relationship between object and image distance from the lens in terms of the focal length of the lens is called Lens Formula. ठीक है, and that is 1 over F is equals to 1 by P plus 1 over Q. दोबारा स्टडी करते हैं, रिलेशनशिप किस चीज का है ये? Object and image. The relationship between object and image distance. ठीक है, ऑब्जेक्ट और इमेज डिस्टेंस का रिलेशनशिप है from the lens in terms of focal length. Okay, in terms of focal length. अब हम बेसिकली स्टडी करते हैं कि ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और ये इमेज डिस्टेंस ये क्या है। ठीक है, तो यहां पर ये आपका ऑब्जेक्ट प्लेस है। अब ऑब्जेक्ट जहां पर प्लेस होगा वहां से लेकर ऑप्टिकल सेंटर तक का ये जितना भी डिस्टेंस होता है ये कहलाता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। ठीक है, ये कहलाता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, जिसको आप P से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम बात करें कि इमेज डिस्टेंस क्या है, तो ऑप्टिकल सेंटर से इमेज तक का ये जो डिस्टेंस होता है that distance is called image distance. ठीक है, और इसको हम स्मॉल क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम बात करें third point, that is focal length. तो फोकल लेंथ क्या होती है? प्रिंसिपल फोकस से लेकर ऑप्टिकल सेंटर तक का जो डिस्टेंस होता है ये डिस्टेंस कहलाता है focal length. Clear? I hope आपको समझ आ गया होगा कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या है, इमेज डिस्टेंस क्या है और फोकल लेंथ क्या है। ठीक है, तो अब हम फॉर्मूले के थ्रू स्टडी करते हैं। The relationship between object and image distance from the lens in terms of the focal length. इनका रिलेशनशिप है, अगर हम उसको ऐड करें तो in terms of focal length हम उनको स्टडी कर रहे हैं। ठीक है, so that's why the relationship between object distance and image distance in terms of the focal length is called Lens Equation.
ठीक है, ये वो इक्वेशन है जिसको यूज करके आप सारे क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं कि आपका इमेज किस तरह का है, उसकी नेचर क्या है, लेंस कौन सा यूज हो रहा है, वहां पर कन्वेक्स लेंस यूज हो रहा है या कनकेव लेंस यूज हो रहा है, आपका ऑब्जेक्ट रियल है कि वर्चुअल है, आपका इमेज रियल है या वर्चुअल है, आपका इमेज इरेक्ट है या इन्वर्टेड है। ठीक है, तो इन सब क्वेश्चंस के आंसर जो हैं वो आप किस तरह से कर सकते हैं बाय यूजिंग Lens Equation. अब हम नेक्स्ट बोर्ड पर चलते हैं एक और डायग्राम स्टडी करने के लिए। सो, अभी हमने जो लास्ट बोर्ड पर डिस्कस किया था उसमें हम कन्वेक्स लेंस यूज कर रहे थे। यहां पर अब हम एक और डायग्राम स्टडी करते हैं, उसमें हम कनकेव लेंस यूज करते हैं। तो सिमिलरली यहां पर भी एक ऑब्जेक्ट हम प्लेस कर देते हैं। इस ऑब्जेक्ट से फर्स्ट रे जो है वो बिल्कुल पैरेलल पास होगी। तो क्योंकि कनकेव लेंस है, कनकेव लेंस जो है वो हमारे पास डाइवर्जिंग लेंस होता है, तो ये रे को डाइवर्ज कर देगा और इस तरह से ये मजीद जो है वो डाइवर्ज हो जाएगी। एक और रे हम पास करेंगे इस तरह से, ये भी अपनी डायरेक्शन जो है वो चेंज कर लेगी, रिफ्रैक्ट हो जाएगी और ये स्ट्रेट पास कर जाएगी। ठीक है, अब अगर हम देखें तो इसका इमेजिनरी लाइंस अगर हम क्रिएट करें तो ये इमेजिनरी लाइंस जहां पर आकर मीट कर रही होती हैं उस पॉइंट पर आपका इमेज बन जाता है। ठीक है, क्लियर। अब बात फिर वहीं आ गई कि इस इमेज की नेचर क्या है, इरेक्ट है, इन्वर्टेड है, रियल है या वर्चुअल है। तो हम यूज करेंगे Lens Formula. ठीक है, तो Lens Formula, by using this formula आप इन सारे क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं। ठीक है, अब हम इस फॉर्मूला को यूज करके हम किस तरह से बता सकते हैं कि आपका इमेज किस तरह का है, तो अब हम ये डिस्कस करते हैं। यहां पर कुछ sign conventions हैं। इस टेबल को स्टडी करने के बाद आपको ये सब क्लियर हो जाएगा कि हम किस तरह से इन सब क्वेश्चंस के आंसर करते हैं। तो let's suppose कि यहां पर ये तीन क्वांटिटीज हैं, object distance P, image distance Q and focal length F। ठीक है, अब अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपका पॉजिटिव होगा तब आपका ऑब्जेक्ट जो है वो रियल ऑब्जेक्ट होगा। क्लियर? तब आपका ऑब्जेक्ट क्या होगा? रियल ऑब्जेक्ट होगा। अगर आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव होता है तो आपका ऑब्जेक्ट जो है वो वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा। नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। रियल ऑब्जेक्ट मींस कि इमेज जो है वो आपका लेंस की फ्रंट पर है एंड वर्चुअल ऑब्जेक्ट मींस जो इमेज है वो आपका लेंस की बैक साइड पे है। तो नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, हमेशा जो है वो रियल ही ऑब्जेक्ट होता है, क्योंकि इमेज, अ, जो ऑब्जेक्ट है वो लेंस के हमेशा फ्रंट पर होता है, तो उसकी बैक साइड पे एक इमेज जो है वो डेवलप होता है। क्लियर? सेम ऐसी अगर हम इमेज की बात करें तो इमेज भी अगर आपका पॉजिटिव है तो वो हो जाएगा रियल, object Q, and same as अगर इमेज आपका नेगेटिव है तो ये हो जाएगा virtual image and represented by Q. Clear? Focal length अगर आपकी पॉजिटिव है सो दैट्स मीन कि वहां पर कौन सा लेंस यूज हो रहा है, कन्वेक्स लेंस यूज हो रहा है, ठीक है। और कन्वेक्स लेंस का हमने एक और नाम भी दिया था, वो क्या था वो, दैट इज कन्वर्जिंग लेंस, क्योंकि कन्वेक्स लेंस में जो रेज हैं वो कन्वर्ज हो रही होती हैं एक पॉइंट के ऊपर, दैट्स वाई कन्वेक्स लेंस को आप कन्वर्जिंग लेंस भी कह सकते हैं। अब अगर फोकल लेंथ हमारा नेगेटिव है तो कनकेव लेंस, और कनकेव लेंस को हमने एक और नाम दिया था and that is diverging lens, ठीक है। इसको हम डाइवर्जिंग क्यों कहते हैं, क्योंकि आपका इमेज जो है, रेज जो है वो इसमें डाइवर्ज हो रही होती हैं, ठीक है, दैट्स वाई इसको हम डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं, ठीक है। ये चीज आपने याद रखनी है कि लेंस के केस में हम कन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग कहते हैं और कनकेव लेंस को हम डाइवर्जिंग कहते हैं। अगर हम मिरर का केस स्टडी करें तो उसमें ये चीज रिवर्स हो जाती है, ठीक है। तो इसको, इसको आपने मिक्सअप नहीं करना, बोर्ड में अक्सर ये एमसीक्यूज आता है, ठीक है। So, uh, uh, remember it that convex lens is converging lens and concave lens is diverging lens. Clear? अब पेज नंबर 51 पर आपको एक साइड इंफॉर्मेशन बॉक्स दिया गया है जिसमें बताया गया कि ऑप्टिक्स बेसिकली क्या है। The study of behaviour of light is called optics, ठीक है। The study of behaviour of light is called optics, कि लाइट के बिहेवियर को स्टडी करना क्या कहलाता है, ऑप्टिक्स कहलाता है। सेम एज अगर हम बात करें Geometrical Optics, जो कि आपके चैप्टर का नाम है, the branch of optics that focuses on the creation of images is called geometrical optics. तो Geometrical Optics क्या है, ये एक ब्रांच है ऑप्टिक्स की that focuses on the creation of images, जो कि इमेजेस के क्रिएट होने पर फोकस करता है, and is called the geometrical optics, ठीक है। इसको ज्योमेट्रिकली क्यों कहा जाता है? Optics means behaviour of light, तो इसमें जो लाइट का बिहेवियर है उसको हम स्टडी कर रहे हैं कुछ ज्योमेट्री के रूल्स के according. And like for example कि हमने एंगल्स का स्टडी किया था, इसमें लाइंस के बारे में स्टडी किया था, तो लाइंस और एंगल्स जो हैं हम ज्योमेट्री को बेसिकली इसमें से यूज करके लाइट की रे को हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। दैट्स वाई इसको हम Geometrical Optics कहते हैं। और इनका यूज कहां कहां हो रहा है Geometrical Optics का? Lenses में यूज हो रहा है, माइक्रोस्कोप में यूज हो रहा है, टेलीस्कोप में यूज हो रहा है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में यूज हो रहा है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ एग्जांपल स्टडी करने के लिए।
So example number 12.5, a person 1.7 meter tall is standing 2.5 meter in front of a camera. The camera uses a convex lens whose focal length is 0.05 meter. Find the image distance, the distance between the lens and the film, and determine whether the image is real or virtual. इस एग्जाम्पल में वो हमसे क्या कह रहा है, वो कह रहा है एक पर्सन है जिसकी, जो कि 1.7 मीटर टॉल है, standing 2.5 metre in front of a camera. कहां पर स्टैंड कर रहा है वो? कैमरे से 2.5 मीटर के डिस्टेंस पर, ठीक है। अब कैमरा जो है वो यहां पर क्या है, हमारा लेंस है। ऑब्जेक्ट जो हमारा स्टैंड कर रहा है वो कितने डिस्टेंस पे है, 2.5 मीटर के डिस्टेंस पर है, ठीक है। दैट्स मीन हम कह सकते हैं कि हमारा यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है that is P and its value is 2.5 metre. The camera uses a convex lens. तो यहां पर हमें एक चीज बता दी गई, दैट इज कन्वेक्स लेंस। अभी हमने sign conventions पढ़े थे, तो उसमें कन्वेक्स लेंस की अगर हम बात करें तो फोकल लेंथ हमारी इसमें क्या होती है, पॉजिटिव होती है। अगर कन्वेक्स लेंस यूज हो रहा है दैट्स मीन वहां पर फोकल लेंथ क्या होगी, पॉजिटिव होगी। Whose focal length is 0.05 metre, बता दिया गया है फोकल लेंथ की कितनी है, 0.05 metre. Find the image distance, तो आपने फाइंड क्या करना है, image distance and that is Q, the distance between the lens and the film, and determine whether the image is real or virtual. तो हमसे ये क्वेश्चंस भी किए गए हैं कि आपका इमेज जो है वो आपका रियल होगा या वर्चुअल होगा, तो वो हम उन्हीं sign conventions को यूज करके हम बता सकते हैं आपका इमेज जो है वो किस तरह का है, ठीक है। सबसे पहले हम इसमें से डाटा निकाल लेते हैं। डाटा हमें दिया गया है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, पर्सन जो है हम यहाँ पर उसको ऑब्जेक्ट काउंट करेंगे। So height of object and that is equals to 1.7 meter, standing 2.5 meter in front of a camera, that's mean object distance P and it is 2.5 meter. And the camera uses a convex lens whose focal length is, focal length हमें दी गई है, क्योंकि कन्वेक्स लेंस था तो उसमें फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, दैट्स वाई मैंने इसको पॉजिटिव वैल्यू में लिखा है। हमने फाइंड क्या करना है, image distance Q. Okay, so by using lens formula, One over F is equals to one over P plus one over Q. अब हमने Q find करना है तो इस Q को हम इस जगह ले आते हैं और वन ओवर F जो है वो वहां लेके चल-, लेके जाते हैं। So the formula becomes one over Q is equals to one over P. अब इसमें वैल्यूज अगर रिप्लेस करें, one over Q one over P, P की वैल्यू है 2.5 माइनस F की वैल्यू है 0.05। ठीक है, इसको फर्दर जब सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 19.6 पर मीटर। क्लियर? अब Q को हम इस जगह ले जाते हैं और 19.6 को हम इधर आकर डिवाइड कर देते हैं। मेरे पास यहाँ स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ साइड पर ही कर रहा हूँ इसको। ठीक है, इसको मैं क्रॉस में डिवाइड कर रहा हूँ यहाँ पर आके 1 ओवर 19.6 पर मीटर और यहाँ पर हो जाएगा Q। इसको फर्दर डिवाइड करेंगे तो आपके पास Q का आंसर आ जाएगा 0.05 मीटर। क्लियर जी? तो Q का आंसर जो है वो पॉजिटिव में आया है। सो, हम बता सकते हैं कि आपका इमेज क्या है, रियल है या वर्चुअल है। जी, तो Q positive है तो इमेज क्या होगा, रियल होगा। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे the image is real. Clear? I hope आपको एग्जांपल समझ आ गई होगी। नेक्स्ट एग्जांपल स्टडी करने के लिए हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। So example number 12.6, A concave lens has focal length of 15 centimeter. At what distance should the object from the lens be placed so that it forms an image at 10 centimeter from the lens? Also find the magnification of the lens. ठीक है, तो यहां पर इसने हमें बता दिया है कि ये लेंस कौन सा यूज हो रहा है, कनकेव लेंस। और कनकेव लेंस में फोकल लेंथ क्या होती है, नेगेटिव होती है। तो हमें पहले फोकल लेंथ दी गई है, फोकल लेंथ ऑफ 15 सेंटीमीटर। तो अगर हम पहले डाटा लिख लें अपना, focal length presented by F और उसकी वैल्यू है 15 सेंटीमीटर। तो क्योंकि कनकेव लेंस है तो इस दैट्स वाई मैं यहाँ पे लिखूंगा माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, क्योंकि फोकल लेंथ जो है वो इस केस में नेगेटिव होती है। At what distance should the object from the lens be placed? कितने डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट प्लेस किया जाएगा? फाइंड क्या करना है आपने, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपने फाइंड करना है P। Be placed so that it forms an image at 10 centimeter from the lens.
Image distance Q and its value is 10 centimeter. ठीक है, तो क्योंकि कंकेव लेंस है तो इमेज जो है वो भी बिहाइंड द मिरर बनेगा। वी कैन से कि इसकी वैल्यू भी नेगेटिव होगी, minus ten centimetre. Also find the magnification, magnification of lens, जिसको एम से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये आपने इसमें दो चीजें फाइंड करनी है, that is object distance P and magnification lens M. ठीक है, so by using Lens equation 1 over F is equals to 1 over P plus 1 over Q. ठीक है, अब यहां पर आपने ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फाइंड करना है 1 बाय पी, पी आपने फाइंड करना है, तो हम क्यू को इस साइड पर लेके आ जाते हैं। So 1 over P is equals to minus 1 over Q plus 1 over F. इसमें वैल्यूज पुट करें, 1 over P is equals to minus 1 over Q, Q की वैल्यू है minus ten centimetre plus 1 over F की वैल्यू है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। सो ये माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई होकर ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा वन बाय टेन सेंटीमीटर। ये माइनस और प्लस आपस में मल्टीप्लाई होकर यहाँ हो जाएगा minus one by fifteen centimetre. So the expression is one by ten minus one by fifteen centimetre. ठीक है, अब इसका फर्दर हम एलसीएम लेंगे तो नीचे आ जाएगा थर्टी सेंटीमीटर और ऊपर इस जगह आ जाएगा three minus two. Three minus two that is equals to one. So one by P is equals to one by thirty centimetre. ठीक है, इसको फर्दर हम ऊपर लेकर जाएंगे दोनों वैल्यूज को, तो P is equals to हो जाएगा थर्टी सेंटीमीटर। तो ये हो गया object distance and that is thirty centimetre. अब जो नेक्स्ट चीज हमने फाइंड करनी है that is magnification of lens. Magnification कहते हैं किसी, किसी भी चीज को कितना हम, अ, मैग्नीफाई कर सकते हैं, कितना हम जूम कर सकते हैं। ठीक है, दैट मीन कि यहां पर आपसे पूछा गया है कि उस इमेज का साइज क्या होगा basically. So magnification M is equals to Q by P. Values put करें तो Q की वैल्यू होती है 10, P की वैल्यू होती है 30। इसको फर्दर हम कटिंग करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा वन बाय थ्री। सो मैग्निफिकेशन से हमें ये पता चल गया कि आपका जो इमेज है वो रिड्यूस हो जाएगा one by three times as compare to the size of the object. ठीक है, तो हम यहां पर इसकी स्टेटमेंट लिख सकते हैं, the image is reduced to, ठीक है, image is reduced to one third by the size of object. Clear? I hope आपको ये एग्जांपल क्लियर हो गई होगी। सो टेक केयर, अल्लाह हाफिज।